22 जनवरी को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, तो वहीं छत्तीसगढ़ में बन रहे राम वन गमन पथ को लेकर लगातार कांग्रेस और भाजपा दोनों में ही राजनीतिक दलों के बीच जुबानी जंग छिड़ी हुई है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का कहना है कि अगर राम वन गमन पथ में भ्रष्टाचार हुआ है तो उसकी जांच कराएंगे और दोषियों पर कार्रवाई करेंगे। सीएम के बयान पर पीसीसी चीफ दीपक बैज ने पलटवार किया। उन्होंने कहा, सरकार के पास कोई काम नहीं है, इसलिए कांग्रेस की नाकामियां निकाल रही है।
देखिए, पिछली सरकार में बहुत सारे भ्रष्टाचार हुए हैं और जो भी लगेगा कि गलत हुआ है उसमें जांच बैठाएंगे और दोषीदार लोगों पर में कार्रवाई होगी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार लगभग दो महीने लगभग पूरा होने जा रहा है। प्रदेश में कुछ काम तो दिख नहीं रहा है, तो ये सिर्फ कांग्रेस की कमियां खोजकर ये जांच कराएंगे, वो जांच कराएंगे। अरे आपके पास पूरी सरकार है, आपको कौन रोका है? देखिए, आप पंद्रह साल सरकार में रहे, कुछ तो राम राम के नाम से वोट मांगे, कुछ तो किए नहीं। हमारी सरकार ने पाँच साल में ही राम वन गमन पथ जो का एक रोड मैप तैयार किए और उसी का नतीजा है कौशल्या माता का मंदिर हमारी सरकार ने बनाए और कई ऐसे <clears throat> यहाँ से लेके सुकमा तक का राम वन गमन के पथ के माध्यम से हम लोग बहुत से पर्यटन स्थल और राम वन गमन का चिन्हांकित कर हमारी सरकार ने उसको एक बढ़ावा दिया है। तो अब इनको वो भी भ्रष्टाचार दिखता है। अगर आप में आप तो सिर्फ राम राम करते हैं तो भगवान के नाम से आपको करना चाहिए, ना कि दूसरे कमियां निकालना चाहिए। तो सरकार कुछ कर नहीं रही है, लेकिन अभी भी कांग्रेस की कमियां निकाल रही है। मैं समझता हूं कि ये सरकार दो महीने से पूरी तरह से फेल है।